हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे नौवीं क्लास प्रश्नावली 7.1 का आठवां सवाल। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है ये। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमें जो जो दिया गया है वो लिखा हुआ है, जो आकृति है वो आकृति भी बनी हुई है। तो सबसे पहले हम हमेशा की तरह ही लिखते हैं कि हमें दिया क्या गया है। हमें इस सवाल में दिया गया है जो आकृति दी हुई है उसके अंदर, आकृति के हिसाब से है इसलिए हमने लिखा है आकृति में, हमें दिया गया है कोण सी नब्बे डिग्री है। अब ये है कोण सी, इसने क्या कहा है कि सी समकोण है, ये त्रिभुज है ए बी सी और इसके अंदर ये जो कोण सी है ये समकोण है। हम इसको चाहें तो कोण सी भी लिख सकते हैं और अगर हम चाहें तीन अल्फ़ाबेट्स की हेल्प से तो हम इसको ए सी बी भी लिख सकते हैं, दोनों का एक ही मतलब है। आप चाहे इसको कोण सी लिखें, क्योंकि यहाँ पर एक से ज़्यादा लाइन जा रही हैं तो ये बताने के लिए ये पूरा कोण लिया है हमने, इसको तीन, तीन अल्फ़ाबेट ले लिए ए सी बी, ये हमें नब्बे डिग्री दिया गया है। उसके बाद दूसरी चीज़ हमें दी गई है कि जो एम जो है वो ए बी का मध्य बिंदु है। ये जो है एम, ये इस ए बी लाइन का मध्य बिंदु है, यानी ये वाला हिस्सा और ये हिस्सा बराबर है। जो हमें एम दिया गया है वो ए बी का मध्य बिंदु है। इसके मध्य बिंदु होने की वजह से ही हम इन हिस्सों को बराबर कर पाएंगे। अब उसके साथ दिया है डी एम और सी एम बराबर है, तो डी एम और सी एम इसका बराबर होना भी हमें दिया गया है। अब इसके बाद हमारे पास और क्या है जो दिया गया है, हमें कुछ बातें बताई हैं कि हमने बिंदु डी को मिला दिया है और इस तरह की आकृति बना ली है। उसके बाद हम देखते हैं कि हमें इसमें सिद्ध क्या करना है। हमें इसके अंदर सिद्ध करना है चार भागों को। पहला भाग आप देख पा रहे हैं कि जो ए एम सी है उसको सर्वांगसम सिद्ध करना है बी एम डी के। तो सबसे पहले तो हम यही सिद्ध करते हैं, पहले भाग से ही हम इसका प्रमाण करते हैं। आपको ये चारों भाग लिखने हैं एक साथ, हम इसको हर भाग को अलग से लिखने के लिए ताकि ठीक से समझ आए लिख रहे हैं। हमें ए एम सी और बी एम डी, यहाँ से त्रिभुज देखिए ए एम सी और ये बी एम डी, ये दो त्रिभुज की बात हो रही है, एक इधर और एक इधर। तो हमेशा की तरह सबसे पहला काम तो हमारा क्या है, हम इन त्रिभुज का नाम लिखते हैं, सर्वांग समता के निशान की जगह पर और लिख देते हैं और दूसरी जो त्रिभुज है उसका नाम लिख देते हैं। अब इसमें हमें देखना है कि क्या क्या बराबर है और वो हम कहाँ से देखते हैं, जो हमें दिया हो। हमें दिया क्या है, ए बी मध्य बिंदु। अगर ए बी के लिए एम मध्य बिंदु है तो हमें ये हिस्सा ए एम और एम बी बराबर मिला, तो यहाँ से देखा ए एम, यहाँ से देखा बी एम। पहले दो अल्फ़ाबेट्स को हमने देखा कि ये तो बराबर हैं और इसके बराबर होने का कारण क्या बन जाता है हमारे पास, इसकी बराबरी का कारण बन जाता है कि जो एम है वो एक मध्य बिंदु है, एम का मध्य बिंदु होना इसका कारण है। तो पहली चीज़ तो हमें मिल गई। अब हमें देखना है दूसरी चीज़ हमारे पास क्या बराबर है। अब यहाँ देखिए ये जो आकृति बन रही है यहाँ पे ये क्रॉस का निशान है इस तरीके से। हमने पहले भी किया है कि जब भी ऐसे क्रॉस का निशान मिलता है तो उसके ऊपर नीचे वाले जो कोण है वो बराबर होते हैं। अपने आसानी के लिए हम इसको एक दो नाम दे रहे हैं। जो कोण एक है वो कोण दो के बराबर है। इनकी पोजीशन के हिसाब से याद कीजिए। हमने इसको नाम क्या दिया हुआ है, ये है शीर्षाभिमुख कोण।
एक ही शीर्ष के दोनों तरफ होने की वजह से ये शीर्षाभिमुख कोण है, तो ये कोण हमारे बराबर हो गए। अब तीसरी चीज़ क्या है, तीसरी हमें दिए रखी है डीएम और सीएम का बराबर होना। तो हमने लिखा कि डीएम और सीएम बराबर है क्योंकि ये तो दिया हुआ है। तो इस तरह से हमारे पास तीन कंडीशंस पूरी हो जाती हैं इन दोनों त्रिभुजों के लिए। जैसे ही हमें तीन चीज़ें बराबर मिलती हैं, हम क्या कहते हैं कि ये जो त्रिभुज है एएमसी, ये सर्वांगसम हो गई है त्रिभुज बीएमडी के लिए। अब देखिए हमने इस भुजा का यूज़ किया, इसका यूज़ किया और इसके बीच में कोण। जब दो भुजाओं के बीच में कोण है तो रूल हो गया एस एस, तो हमने इस नियम का प्रयोग करते हुए सर्वांगसमता को सिद्ध किया है। जब चीज़ें सर्वांगसम होती हैं तो अपने साथ कुछ रिजल्ट लेकर आती हैं। सर्वांगसम होने के बाद हम तीन चीज़ों को सिद्ध करते हैं, बाकी की तीन हमारी अपने आप ही हो जाती हैं। जो बाकी की सिद्ध हो गए हम उनको लिख देते हैं, जिससे हमें आगे आसानी रहे, जब भी यूज़ करने की जरूरत पड़े हम कर लें। ये जो थर्ड है हमारे पास एंगल यहाँ से, और ये जो इधर इतना कोण जो बन रहा है हमारे पास, इसको हम चार एंगल का नाम दे देते हैं। तो ये जो कोण है तीन और ये जो कोण है चार, ये हमारे बराबर है सी पी सी टी से। जो त्रिभुज हम सर्वांगसम कर चुके हैं उसकी तीन चीज़ें हमने यूज़ की हैं, बाकी बची हुई तीन बराबर है, ये उन्हीं में से एक है, तो हमने कहा कि ये चीज़ें बराबर हैं। इसी तरह से जो हमारे पास भुजा का नाम बन रहा है, पहला और आखिरी अक्षर ए सी और यहाँ से बी और डी, ये भी बराबर है, ये भी हमारा सी पी सी टी की वजह से बराबर है। पहला भाग हमारा यहीं तक है, लेकिन हमने इसके रिजल्ट लिख लिए ताकि हम इनको आगे यूज़ कर सकें। तो यहाँ हमारे पास इसके पहले भाग के अंदर जो सिद्ध करना था वो सिद्ध हो गया। अब हमें इसके दूसरे भाग में देखिए क्या चाहिए। दूसरे में हमें सिद्ध करना है कि डी बी सी, इस आकृति के अंदर देखिए डी बी सी यानी ये जो इतना कोण है, इस कोण को हमें नब्बे प्रूव करना है। तो इसको नब्बे करने का हमारे पास क्या तरीका है, इधर तो हमें ये नब्बे दिखाई दे रहा है। अगर हम किसी तरह से ये कर दें कि ये दोनों कोण बराबर हैं, ये नब्बे है तो ये अपने आप ही नब्बे हो जाएगा। तो हमारा काम क्या हो गया कि कुछ ऐसा सोचें जिससे दोनों कोण आपस में बराबर हो जाएं। अब ये जो कोण हमारे पास है नब्बे डिग्री का, ये ए सी लाइन और ये जो कोण है ये बी डी लाइन की हेल्प से बन रहा है। तो हमें इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने देखा, हमने अभी अभी जो सिद्ध किया था कि कोण तीन और कोण चार बराबर हैं, इसको हम फिर से लिखते हैं कि कोण तीन और कोण चार बराबर हैं। हमने अभी अभी इस बात को सिद्ध किया है, सिद्ध होने की वजह से। लेकिन ये कैसे है, इनकी पोजीशन देखिए, लेकिन ये है एकांतर अंत्य कोण है। ये जो दोनों कोण हमने बराबर सिद्ध किए, इनकी पोजीशन कैसी है कि ये एकांतर अंत्य कोण है। यहाँ से देखिए ये ऐसे जेड की आकृति बनाते हुए एक इस कोने में है और एक इस कोने में है, इसलिए एकांतर अंत्य कोण हो जाते हैं। अब ये एकांतर अंत्य कोण हैं तो वो तो कब होते हैं, जब रेखाएं समांतर हों। तो हमारी बी डी जो रेखा है वो ए सी के समांतर हो गई। अगर समांतर हो गई तो हमें मालूम है कि जो कोण बनते हैं, यहाँ पर हमारा कोण बन रहा है बी डी बी सी और उसके साथ में बन रहा है ए सी बी, ये मिल करके 180 डिग्री हो जाते हैं क्योंकि ये सह अंत्य कोण है। आपको मालूम है समांतर रेखाओं के कोणों में जो बनते हैं वो सह अंत्य कोण होते हैं, तो सह अंत्य कोण होने की वजह से इनका जोड़ तो 180 है। अब इसमें से जैसा कि हमें मालूम है कि जो ए सी बी कोण है वो कोण तो कितना है, 90 डिग्री है, ये हमें दिया गया था। इसका 90 होने की वजह से जो कोण डी बी सी आता है, दोनों तरफ से 90 हमने माइनस कर दिया तो ये भी कितना आ गया 90, यानी कि कोण जो डी बी सी है वो कैसा हो गया, वो एक समकोण है। ये बात हमें सिद्ध करनी थी इसके दूसरे भाग के अंदर। अब हमने दो भाग तो सिद्ध कर दिए, अब हम चलते हैं इसके तीसरे भाग की तरफ। तीसरे भाग में हमें सिद्ध करना है कि जो त्रिभुज बनी हुई है डी बी सी और जो त्रिभुज है ए सी बी, इनको हमें सर्वांगसम सिद्ध करना है। हमारा क्या है, जो हमें सिद्ध करना होता है हम तो उसके बीच में और लेकर चलते हैं, तो हमने इसके बीच में और लिख लिया, ये दोनों चीज़ें हमें बराबर सिद्ध करनी है। अब इसको बराबर सिद्ध करने के लिए हमने क्या किया, जो जो चीज़ें बराबर हैं वो लिख ली। यहाँ से देखिए, इसमें हमें दिखाई दे रहा है ए सी और बी डी, यहाँ से ए सी है और यहाँ से बी डी है, पहले दो अक्षर, यहाँ से पहले दो अक्षर और यहाँ से दो पहले ये हैं, ये हमारे बराबर हैं। क्यों हो गए? क्योंकि हम इसको सिद्ध कर चुके हैं। जो हमने पहला भाग किया था, पहले भाग में हमने दो रिजल्ट लिखे थे, ये उन्हीं में से एक है। हमने जो पहले वाले पेज पर किया था, जैसे यहाँ पे हमने इसकी सर्वांग समता को सिद्ध करने के बाद यहाँ लिखा था ए सी और बी डी बराबर है, तो ए सी और बी डी का बराबर होना अब हम यूज़ कर रहे हैं। हमने कहा कि ए सी और बी डी बराबर है, एक चीज़ तो हमारे पास ये हो गई। अब उसके बाद दूसरी चीज़ हमारे पास क्या बराबर है, नाम देखिए, ये है बी सी और ये है सी बी, दोनों के अंदर दोनों सेम अल्फ़ाबेट हैं, यानी कि एक ही भुजा की बात हो रही है। दो अल्फ़ाबेट सेम होने का मतलब क्या है कि सेम एक ही भुजा की बात हो रही है। एक ही भुजा की जब बात होती है तो हम उसका कारण हमेशा क्या लिखते हैं, हम उसका कारण लिखते हैं उभयनिष्ठ होना। तो ये दोनों चीज़ें हमारी उभयनिष्ठ हैं। अब तीसरी चीज़ हमें चाहिए तो दो ही हुई, एक और चाहिए। हमने अभी अभी सिद्ध किया है कि जो कोण डी बी सी है वो 90 डिग्री है और उसके साथ ही जो कोण है ए सी बी वो भी 90 डिग्री है। ये बात हमने सिद्ध की है। तो हमने जो भी सिद्ध किया है उसके आधार पर हमने इसको बराबर कर दिया। तो इस तरीके से हमारे पास ये तीन चीज़ें हैं जो बराबर हो गई। जब हमने इसको बराबर कर दिया है तो हमारी त्रिभुज कैसी हो गई है, सर्वांगसम हो गई है। जो त्रिभुज डी बी सी है और जो त्रिभुज ए सी बी है ये सर्वांगसम हो जाती हैं। अब इसका कारण हमारे पास क्या बन गया, दो भुजाएं हैं, बीच में एक कोण है, तो ऐसे एस कॉन्ग्रुएंस हमारे पास इसका भी कारण है। हमने ये नियम लिया और इस नियम के हिसाब से हमारी ये सर्वांगसम हो गई। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें इसका जो फोर्थ पार्ट है उसके लिए देखिए किस चीज़ की ज़रूरत है। फोर्थ पार्ट में हमें सिद्ध करना है कि सी एम और हाफ ए बी एक दूसरे के बराबर हैं।
सी एम को और ए बी का हाफ हमें बराबर सिद्ध करना है। जब ये हमारे पास बराबर होंगी तो हमें यहाँ से एक चीज़ और क्या मिलेगी, जो भुजा है डी सी, पहली और आखिरी हम भुजा देख रहे हैं, पहला आखिरी अक्षर लेकर के, और यहाँ से पहला और आखिरी लेकर के हम देखते हैं तो ये है ए बी। ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे सी पी सी टी से। जब त्रिभुज सर्वांगसम हो चुकी तो उसके बचे हुए सारे भाग बराबर हैं, तो उन्हीं में से ये भी एक है। अब हम क्या देख रहे हैं कि जो डी सी है वो तो क्या है, वो है डी एम और एम सी। अब डी एम और एम सी तो आपस में बराबर हैं, तो हम इसमें जिसको चाहें डबल करके लिख सकते हैं। हम इसको चाहें तो दो बार डी एम भी लिख सकते हैं, हम इसको चाहें तो दो बार एम सी भी लिख सकते हैं। ऐसा हम क्यों कर सकते हैं, क्योंकि जो हमारा एम है वो इस तरीके से दिया गया है कि डी एम और सी एम आपस में बराबर हैं। ये चीज़ हमें सवाल के अंदर ही दे दी गई थी, यानी कि ये मध्य बिंदु बन रहा है। हम इसको इस तरीके से लिखते हैं। अब हमें इसके अंदर दूसरी चीज़ देखनी है। हमें कहा गया था कि जो एम है वो तो मध्य बिंदु है ए बी का, ए बी का मध्य बिंदु है तो ए बी किसके बराबर हो रहा है, ए एम और एम बी के बराबर हो रहा है। क्योंकि ये दोनों बराबर हैं तो हम चाहें तो इसको दो बार ए एम लिख सकते हैं या चाहें तो इसको दो बार एम बी लिख सकते हैं। कारण जैसा कि हमने अभी कहा कि एम जो है वो एक मध्य बिंदु है, ए बी का मध्य बिंदु होना इसका कारण है। अब ये दोनों चीज़ें ए बी और डी सी आपस में बराबर हैं और ये इसके बराबर चल रही हैं। अगर हम इसको इस तरीके से लिख रहे हैं तो हम इसमें क्या कह सकते हैं कि यहाँ से जो सी एम है, इन दोनों की वजह से जो डी सी है वो क्या है, सी एम का डबल है, और ये जो ए बी है हमारा ये एम बी का डबल है। हम इसको ए बी चाहें तो ए बी लिख दें, ये भी हमारे पास है। जो डी सी है और जो ए बी है ये दोनों आपस में बराबर थे, इन दोनों के बराबर होने की वजह से ये बराबर हो पाया। तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि जो सी एम है वो किसके बराबर हो गया, ये एक बटे दो हो गया उस तरफ जा करके, तो ये हो गया ए बी का आधा। तो हमारे पास ए बी का आधा ये बन जाता है। तो हमने इस तरह से सिद्ध कर दिया कि ये जो हिस्सा है ये इसके बराबर है, और इस प्रकार से हमने इसके चारों भाग जो हैं वो सिद्ध कर दिए हैं।